तो हमारा बिहारी स्टाइल चना का साग कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है। तो ऐसे ही साग बनाने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों, Apni Rasoi में आप सबका स्वागत है। तो आज हम चने का साग बनाएंगे। तो साग बनाने के लिए हमने चने के साग को पहले अच्छे से साफ़ करके धो लिया है और बारीक बारीक काट लिया है। तो इसे अब हम कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे। साग को हमने कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे और इसका ढक्कन लगा के हम चार से पाँच सीटी आने तक उबाल लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि जो साग हमने धोया था उससे थोड़ा बहुत पानी इसमें रह जाता है, उसी से हमारा साग बन जाएगा। तो चलिए इसे हम गैस पे चढ़ा देते हैं और गैस ऑन कर लेंगे और कुकर को गैस पे बिठा देंगे और चार से पाँच सीटी आने तक इसको हम पकाएंगे। तो पाँच सीटी हो गए हैं तो गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। अब कुकर को ठंडा होने देंगे। तो कुकर को हमने ठंडा कर लिया है। तो साग को चेक कर लेते हैं। साग में थोड़ा सा पानी है अभी, तो इसे हम पहले सुखा लेंगे। हाँ, सुखा के हम मिक्सी में इसे महीन पीस लेंगे। तो साग के पानी को हमने अच्छे से सुखा लिया है, तो इसे अब हम ठंडा करके पीस लेंगे। तो आपको हम पीस के दिखाते हैं। तो साग को हमने महीन पीस लिया है, देखिए। तो इसे हम अब बड़े बॉल में निकालेंगे। और अब हम आठ दस लहसुन की कलियाँ और चार पांच हरी मिर्च को अच्छे से बारीक कूट लेंगे। तो लहसुन और हरी मिर्च को हमने अच्छे से कूट लिया है। अब इसे हम साग में मिला देंगे। इसमें हम सरसों तेल डालेंगे। इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है। और सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साग को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो इसे हम लहसुन और हरी मिर्च से सजा लेंगे। ये देखिए हमारा चना का साग कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।